नमस्कार so welcome back to your own channel Wealth SaGa जो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर 2024 इस बहुत ही इंपॉर्टेंट लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये सिर्फ एक नॉर्मल एजुकेशनल वीडियो नहीं है, बहुत बड़े क्वेश्चन का आपको आंसर मिलने वाला है जो कि आप लोग मुझसे लगातार पूछते रहते हैं कि सर आप म्यूचुअल फंड में आफ्टर ऑल इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करते। दोस्तों, फ्राइडे के दिन जब मार्केट क्लोज होने वाला था, that is on twenty second of November, market close होने से थोड़ा सा पहले दोस्तों मैंने अपनी ये पोजीशन को शेयर किया था ऑन आवर टेलीग्राम चैनल। तो कई सारे क्वेश्चन आ रहे थे, सर ये Nifty BeES क्या होता है और आपने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट क्यों किया, etf में इन्वेस्टमेंट करने के बेनिफिट्स क्या हैं और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने को आप अवॉइड क्यों करते हैं। इनफैक्ट दोस्तों, अपने टेलीग्राम चैनल पे हम आपको अपडेटेड रखते हैं कई सारी चीज़ों से, अपने पोर्टफोलियो, अपने पोर्टफोलियो के अपडेट्स को भी मैं शेयर करता रहता हूँ। दोस्तों, ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को मैंने अपने पोर्टफोलियो की थोड़ी सी हाईलाइट शेयर करी थी, जिसमें कि अगर आप देखें तो मेरी जो इक्विटी की होल्डिंग है वो है 99.3% और जो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है वो सिर्फ 0.70% है, मतलब 1% की होल्डिंग भी म्यूचुअल फंड की नहीं है। सो आफ्टर ऑल म्यूचुअल फंड में क्या प्रॉब्लम्स हैं, म्यूचुअल फंड में मैं इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करता हूं और अगर करता भी हूं तो मैं सिर्फ etf में क्यों इन्वेस्टमेंट करता हूं, म्यूचुअल फंड को क्यों अवॉइड करता हूं, we are going to cover in this important video. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लो और ये इस वीडियो को लाइक कर देना। इसके दो बेनिफिट हैं, पहले चीज़ तो ये लाइक सेक्शन में चला जाएगा, सो, uh, आप इसको बाद में भी देख सकते हैं। सेकेंडली, इस, इस सीरीज़ का, इस etf की सीरीज़ का ये पहला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों। etf से आपको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे एक वीडियो में कवर हो पाना मुश्किल है, लेकिन मैं मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन को इस इंपॉर्टेंट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा ताकि आपसे आगे के वीडियोस मिस ना हो। इसलिए स्मैश करें लाइक बटन ताकि हमें ये पता चले कि आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं। Let's go. सबसे पहले दोस्तों, ये जो बीस है, बीस का मतलब क्या है, ये कोई मधुमक्खी का छत्ता नहीं है। This is BeES, that is, अगर आप बीस का फुल फॉर्म जानना चाहें तो इसका फुल फॉर्म है benchmark exchange traded stated scheme. तो बेसिकली इसको बोलते, इसको लिखते हैं B E E S, that is benchmark exchange traded scheme. और दोस्तों इसको स्टार्ट किया गया था 2001 में। उस समय, अभी तो फिलहाल ये निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड इसको मैनेज कर रहा है, लेकिन उस समय निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड नहीं था, रिलायंस म्यूचुअल फंड था। और रिलायंस को बाद में I think if, if I am not wrong then 2019 में, निप्पॉन ने, रिलायंस म्यूचुअल फंड को खरीद लिया था और उसके बाद से Nippon India mutual fund Reliance के, आ, इस इनिशिएटिव को मैनेज कर रही है। और इंडिया का सबसे पॉपुलर etf है Nifty BeES, that is Nifty benchmark exchange traded scheme. और ऐसा नहीं है दोस्तों कि सिर्फ Nifty BeES ही etf इंडिया में अवेलेबल है। इंडिया में बहुत तरह के etf अवेलेबल है। मैं आपको आगे दिखाऊंगा, एग्जाम्पल दिखाऊंगा कितने तरह के etf में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कितना डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बना सकते हैं with the help of etf। वहीं पर अगर आप म्यूचुअल फंड के बारे में बात करें तो म्यूचुअल फंड एक पूल ऑफ मनी है फ्रॉम वेरियस इन्वेस्टर्स। मतलब अगर आप मुझसे पूछें तो ए बी सी डी ऐसे करके लाखों इन्वेस्टर्स हैं जो कि अपना पैसा एक, एक स्कीम में लगाते हैं जिसको बोलते हैं म्यूचुअल फंड। ये एक पूल ऑफ मनी है ऑफ मेनी इन्वेस्टर्स, जिसको कि एक बहुत ही अच्छा आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, एक्सपीरियंस्ड आदमी मैनेज करता है और उस अपने एक्सपीरियंस का यूज़ करके किस स्टॉक में, किस इंडेक्स में, किस बॉन्ड में, किस डेट सिक्योरिटी में पैसा लगाना है, ही टेक्स द डिसीजन। और इस डिसीजन मेकिंग के लिए, अपने एक्सपीरियंस के लिए, अपने समय को इन्वेस्टमेंट करने के लिए, प्लस आपके फंड को मैनेज करने के लिए एक्सपेंस की जाने वाली stationery plus electricity, office space, जो भी खर्चा है उसको आपसे लिया जाता है और वो पैसा आपके, आपके फंड से ही कटता है। फिलहाल दोस्तों निगेटिव्स के बारे में बात करेंगे। पहले सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आफ्टर ऑल, अ, ये, अ, कितने प्रकार का होता है, what are the kind of, uh, ETFs which are available in the market. So सबसे पहला दोस्तों है Nifty BeES। अब दोस्तों इसको आप फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of opening an account, जिसको कि आप free of cost account open कर सकते हैं। आप किसी में चाहें उसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं free of cost demat account. वैसे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको क्लिक करके आप free of cost demat account कर सकते हैं। प्लस आपको etf को बाय करने के लिए कोई चार्जेस भी नहीं पड़ेंगे, because investing is absolutely free of cost. So जैसे ही आप टाइप करेंगे Nifty BeES तो आपके सामने चार्ट ओपन होकर के आ जाएगा, जिसको कि आप चाहें तो यहाँ पर क्लिक करके बाय भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं चार्ट को ओपन करता हूँ, व्यू चार्ट करता हूँ दोस्तों, तो मेरे सामने Nifty BeES का चार्ट ओपन हो जाता है, जो कि एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो Nifty 50 के चार्ट के तर्ज के हिसाब से ही चलेगा। Nifty 50 अपने हाई से, for example I will show you the Nifty 50 chart first. यह है Nifty 50 का चार्ट, जहां पर Nifty 50 अपने हाईएस्ट 26,500 के लेवल से गिर करके 10% के करेक्शन के साथ आपको 23,500 के लेवल्स पर मिल रहा है। तो अगर आप देखें 10% का करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। 10% का करेक्शन होने के बाद इसीलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर अपनी पोजीशन को क्रिएट किया है, क्योंकि मुझे लगता है यहाँ पर एक वैल्यू ऑफर हो रही है। सो प्रेजेंटली Nifty ट्रेड कर रहा है 24,000 के नीचे। वहीं अगर हम लोग बात करें क्या Nifty BeES भी हमको, जस्ट वन सेकेंड, Nifty BeES, Nifty BeES, क्या Nifty BeES का चार्ट स्ट्रक्चर भी Nifty 50 की तरीके सेम ही है? तो आपको जानकर के खुशी होगी और हैरानी भी होगी, Nifty BeES अपने हाईएस्ट 300 के लेवल से ऑलमोस्ट 10% करेक्शन करने के बाद 270 के जस्ट नीचे ट्रेड कर रहा है। तो बेसिकली ये इंडेक्स Nifty 50 को बिल-, बिल्कुल प्रिसाइजली मिमिक करता है। सिमिलरली Nifty Bank को मिमिक करता है Bank BeES। अगर आप मैं, अगर मैं Nifty Bank के चार्ट को ओपन करूं तो फिर आपको दिखाई पड़ेगा Nifty Bank प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है 51,000 के आसपास और अपने highs, I just show it you here, अपने highs that is 55,000, close to 54,500 के लेवल से एक साइजेबल 10% का करेक्शन ऑलरेडी शो करके बाउंस बैक करना शुरू कर चुका है। तो मुझे टैप करना है Bank BeES, जिससे, जिसके तहत आप Bank BeES that is Bank Nifty की ग्रोथ, इंडिया के जो टॉप 15 बैंक्स हैं उनकी ग्रोथ पे आप बेट कर सकते हो। जैसा कि आप देखें तो अगर आपने 2023 में Bank BeES में इन्वेस्टमेंट किया होता तो फोर हंड्रेड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी फाइव फिफ्टी के आसपास हो गया होता। मतलब अगर आप देखें तो एक साइजेबल फोर्टी परसेंट का जंप हमको Bank BeES शो कर चुका है within a span of just two years. Forty percent in two years is not less. और दोस्तों जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, मार्केट साइक्लिकल है, मार्केट अल्टीमेटली ये ऊपर ही जाना है। लेकिन अगर आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करना है, स्मॉल कैप का etf चाहते हैं, तो दोस्तों स्मॉल कैप के etf के लिए भी आप स्मॉल कैप टाइप करिए, मिरे एसेट का स्मॉल कैप का इंडेक्स आपके सामने आ जाएगा, जिसके तहत आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे। और अगर आप देखें तो इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है दोस्तों, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर आप देखें तो 54, 55 के लेवल से स्मॉल कैप का इंडेक्स क्रिएट करके अभी आपको 48 के प्राइस में मिल रहा है, जो कि BSE small cap, NSE small cap के इंडेक्स से एग्जैक्टली मिमिक करता हुआ दिखाई पड़ेगा। दोस्तों थोड़ा मोड़ा एक आध परसेंट दो परसेंट की वेरिएशन को अगर हम छोड़ दें तो ब्रॉडली अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार के ये अंडरलाइंग हैं उसी प्रकार के अंडरलाइंग पे ये आ, काम करते हुए दिखाई पड़ेंगे। अब दोस्तों वेरी इंटरेस्टिंग थिंग इज कि इंडिया के Stock Market में इन्वेस्टमेंट करने के अलावा अगर आप बाहर के Stock Market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप यूएस मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर सर्च करना है मॉन हंड्रेड। मॉन हंड्रेड जैसे ही आप यहाँ टाइप करेंगे तो ये आ गया Motilal Oswal Nasdaq hundred ETF, जिसमें कि जो नैस्डैक की टॉप हंड्रेड कंपनीज हैं उनका ये etf है। मतलब वो जैसा परफॉर्म करेंगी, यूएस मार्केट जैसा परफॉर्म करेगी, उस प्रकार से ये etf भी आगे मूव करेगा। दोस्तों आपको जानकर के खुशी होगी, 2020 में मैंने इस वीडियो को पोस्ट किया था जिसमें कि मैंने मॉन हंड्रेड के बारे में डिस्कशन किया था, और वहाँ से 2020 से में अगर आप देखें तो मॉन हंड्रेड ट्रेड कर रहा था मात्र साठ रुपये के आसपास, और अभी स्टॉक, अभी ये मॉन हंड्रेड ऑलरेडी वन एट्टी को टच कर चुका है। मतलब जिसने जिसने उस समय इस पर एक्ट किया होगा उनकी कैपिटल ऑलरेडी 300% ग्रो कर चुकी है। तो आपको करना क्या है, मॉन हंड्रेड Wealth SaGa जैसे ही आप लिखेंगे तो यहाँ पर एक वीडियो आ जाएगा जिसको कि आप देख सकते हैं। It's going to be a very very important. So आप जस्ट सर्च कर सकते हैं मॉन हंड्रेड एंड Wealth SaGa, तो फिर आपके सामने ये वीडियो ओपन हो जाएगा। तीन, तीन साल पहले दोस्तों हमने इसको पोस्ट किया था, 88,000 पीपल हैव वॉच्ड इट, तो कम से कम अट्ठासी हज़ार लोगों ने तो इसका बेनिफिट उठाया ही होगा। तो जिन लोगों ने ये वीडियो देखा था दोस्तों, do not forget to smash the like button. दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के दस हज़ार व्यू, दस हज़ार लाइक्स होने चाहिए, क्योंकि अगर दस हज़ार लाइक्स होते हैं तो मैं इसका सेकेंड पार्ट बनाना शुरू करूँगा। etf का, etf की बहुत सारी स्ट्रैटेजीज हैं, etf से आप रेगुलर इनकम भी जनरेट कर सकते हैं, कैसे, उसके भी हम लोग वीडियोस आपके लिए पोस्ट करेंगे। इसके अलावा आप हांगकांग के इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और ऑलमोस्ट चाइना की इकोनॉमी को बिल्कुल मैच करना चाहते हैं, because HANSENG almost Chinese economy को मिमिक करता है दोस्तों, दोस्तों तो उसको भी चाहें तो आप इसको बाय कर सकते हैं, Nippon India ETF HANSENG BeES, जिसको क्लिक करके आप मतलब you know Hong Kong या फिर चाइना की इकॉनमी के ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्लोज आ सकते हैं। सो, इस तरह के ई में इन्वेस्टमेंट करके आप अपना एक इंटरनेशनली डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप देखें so over here if you see here 2020 में ये इंडेक्स जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा था ज़्यादा मूव नहीं किया है। वेयर एज अगर आप रिसेंटली 2024 में अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया होता तो यहाँ से आपका जो पोर्टफोलियो है वो ऑलमोस्ट टू एक्स हो गया है within a span of just you know few months. So overall अगर आप मुझसे पूछें इसका बेनिफिट क्या है, इससे आप एक इंटरनेशनली डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि आप किसी एक etf में इन्वेस्टमेंट करें, आप स्मॉल कैप में करना चाहते हैं स्मॉल कैप में कर सकते हैं, लार्ज कैप में करना चाहें तो Nifty बीस में कर सकते हैं। अगर आप अगर आप मिड कैप में करना चाहते हो तो मिड कैप की भी बीस की ETFs अवेलेबल हैं। सिमिलरली अगर आप मुझसे पूछें कि मैं किस में इन्वेस्टमेंट करता हूँ, सो मैं जनरली Bank BeES और Nifty बीस और मॉन हंड्रेड में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करता हूँ। अच्छा, अब वहीं हम म्यूचुअल फंड के बारे में बात करें तो म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि म्यूचुअल फंड के मैनेजर को आप दे देते हैं पैसा, अब उसका जहां मन करता है, जहां पर उसको लगता है कि ग्रोथ की पॉसिबिलिटी है, वहां पर वो इन्वेस्टमेंट करता है। तो आपका कोई भी कंट्रोल नहीं होता है कि आपका पैसा कहाँ लग रहा है। अगर आप मार्केट में दुनिया भर की भी स्टडी करिए, बट अल्टीमेटली जो पूरी की पूरी कंट्रोल है, पूरा का पूरा जो आपके पैसे का कमांड है, that happens to be with mutual fund manager, जो कि आपके पैसे को इन्वेस्टमेंट करता रहता है। अब दोस्तों मेरा क्वेश्चन आपको, अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर आप क्यों नहीं म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं। सो दोस्तों जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं ये मिड कैप, मेरे एसेट का मिड कैप 150 etf उठा रहा हूँ, तो इसको अगर मैं बाय करता हूँ तो I am able to buy, I am able to buy, मेरे, अगर आप, मुझे लगता है कि आज के दिन मार्केट में गिरावट हुई है और मुझे etf बाय करना चाहिए, सो मुझे लगता है कि इमीडिएटली 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ गया है, तो मैं यहाँ पर एक अपना पोजीशन को क्रिएट करूँगा, इंडेक्स को बाय कर लूँगा, etf को बाय कर लूँगा और अपनी पोजीशन को क्रिएट करके बैठ जाऊंगा। वेयर एज अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं तो दोस्तों इसकी कोई गारंटी नहीं है कि म्यूचुअल फंड का यूनिट आपके लिए आज के दिन के लिए खरीदा गया। There is no guarantee as such. Mutual fund manager जब चाहेगा तब खरीदेगा। हो सकता है आप वो आज के दिन खरीद ले, हो सकता है वो कल खरीदे, हो सकता है वो आज के दिन छुट्टी पे हो, या फिर उसने उसको लगता है कि मार्केट और गिरेगी लेकिन मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाए। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? ही मे थिंक कि मार्केट और गिरेगी बट मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकती है। लेकिन दोस्तों जब, जब आपका, आपका पैसा etf में आप खुद इन्वेस्टमेंट करते हैं तो प्राइस का कंट्रोल आपके हाथों में है, जो कि मुझे कंट्रोल अपने हाथ में रखना पसंद है। इसके अलावा दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि म्यूचुअल फंड के यूनिट्स को आप अगर खरीदना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आज के दिन मार्केट समहाउ किसी बैड न्यूज़ की वजह से तीन परसेंट गिर गया और मैंने यहाँ पर ये इंडेक्स इस प्राइस पे खरीद लिया मिड कैप का etf. वेयर एज अगर आपने म्यूचुअल फंड का यूनिट खरीदा, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि ये यूनिट आज की तारीख पे आपको मिलेगा। क्यों? क्योंकि पहले ये रूल था कि दोस्तों कि अगर आपने तीन बजे के पहले, थ्री पी एम के पहले पहले इन्वेस्टमेंट कर दिया है तो फिर आपको आज के एन ए वी के यूनिट्स मिलेंगे। लेकिन दोस्तों अभी जो लेटेस्ट रूलिंग्स हैं उसके हिसाब से जब आपका पैसा म्यूचुअल फंड रियलाइज़ कर लेगा, मतलब जब उसको उसके पास पैसा आ जाएगा, अब हो सकता है कि वो तीन बजे के बाद उसके, आ, उसके अकाउंट्स में, उसके, उसकी शीट में रिफ्लेक्ट करे, जब भी वो पैसा रियलाइज हो जाएगा उस समय की एनएवी आपको मिलेगी। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आ जाता है वो है ट्रांसपेरेंसी पे। तो बेसिकली अगर मैं आपसे पूछूं कि ट्रांसपेरेंसी किसमें है, तो म्यूचुअल फंड की यूनिट्स को जब मैं खरीद रहा हूँ मुझे साफ साफ दिखाई पड़ रहा है कि मैं इस प्राइस पे अपने etf को बाय कर पा रहा हूँ। वेयर एज म्यूचुअल फंड में दोस्तों मैं जिस प्राइस पे जिस टाइम पे बाय करना चाह रहा हूँ इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो उस प्राइस पे मुझे उस एनएवी पे मुझको वो म्यूचुअल फंड मिल पाएगा। सो, दो प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताई। तीसरी प्रॉब्लम, पहली प्रॉब्लम तो हो गई भाई एग्जैक्ट प्राइस मिलने की कोई गारंटी नहीं है। सेकेंडली ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि मैं आज म्यूचुअल फंड में पैसा लगा रहा हूँ तो पैसा आज इन्वेस्ट होगा कि नहीं होगा, जबकि etf में मेरा पैसा मैं खुद इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, मैं देख पा रहा हूँ। तीसरी प्रॉब्लम है ट्रेडिंग की। फॉर एग्जाम्पल मैंने फ्राइडे को Nifty BeES के, आ, के यूनिट्स खरीदे, Nifty BeES मतलब etf के यूनिट्स खरीदे और मुझे लगा कि मेरे को एक साइजेबल प्रॉफिट हो गया है। मैंने पाँच लाख रुपए लगाए, पाँच लाख रुपए लगाने के बाद मुझे करीब आठ हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। मैं सोच रहा हूँ कि आज निकल जाते हैं, अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो etf में मैं प्रॉफिट को बुक कर सकता हूँ, I can trade it right now. मैं जब चाहूँ तब अभी एंटर किया, आज से एक, अभी से एक मिनट बाद, दो मिनट बाद, पाँच मिनट बाद, पूरे दिन, दो दिन बाद, हफ्ते भर, महीने, कभी चाहूँ तब निकल सकता हूँ। वेयर एज म्यूचुअल फंड में ये आपके पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है। हाँ, आप निकल सकते हैं, लेकिन आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना पड़ेगा। तो एग्जिट लोड का मतलब क्या है, अगर आपने से सपोज आपकी कैपिटल जिसको कि आपने इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट किया पाँच लाख रुपए का, तो पाँच लाख का एक percent straight away five thousand rupees, तो बेसिकली पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी लगेगी आपके ऊपर। उसके बाद जो प्रॉफिट नफ़ा नुकसान है वो देखा जाएगा। सो, कहने का मतलब ये है कि मैं यहीं पर Nifty 50 का इंडेक्स फंड खरीदता या फिर कोई म्यूचुअल फंड खरीदता और वो मुझे इस प्रकार के रिटर्न दे रहा होता। मंडे को मार्केट गैप अप होने वाली है क्योंकि बीजेपी महाराष्ट्र में जीत चुकी है, तो ये मेरा जो प्रॉफिट है ये और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मैं अगर मंडे को यहाँ से प्रॉफिट को बुक करना चाहूँ, अगर मेरे ये दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया तो मैं दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट बुक कर सकता हूँ। वेयर एज अगर मैं, अगर मैं म्यूचुअल फंड से निकलता तो मेरे सीधे सीधे फाइव थाउजेंड रुपीज़, मतलब इस जो भी इन्वेस्टमेंट है उसका एक परसेंट तो मेरा सीधे सीधे एग्जिट लोड लग जाता, जो कि एक तरह का एग्जिट लॉस है। और उसके बाद जो मेरा बचा हुआ प्रॉफिट होता वो मुझे मिलता, जिसपे कि मुझे एक सॉलिड एक solid short term short term gain tax भी देना पड़ेगा। और ये प्रॉब्लम दोस्तों मेरे साथ etf में नहीं है, तो मुझे etf में इन्वेस्टमेंट करना बेहतरीन पसंद है क्योंकि मैं कभी भी निकल सकता हूँ, कभी भी एंटर कर सकता हूँ। वेयर एज इन म्यूचुअल फंड मेरा पैसा एक साल के लिए लॉक हो जाएगा, वरना फिर मुझे एग्जिट लोड देना पड़ेगा। सो ये हो गई तीसरी प्रॉब्लम विद म्यूचुअल फंड कि मैं कभी भी एनी टाइम ट्रेड नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये तीसरी प्रॉब्लम हो गई। अब चौथी प्रॉब्लम पे आते हैं। चौथी प्रॉब्लम डिस्कस करने से पहले दोस्तों मैं आपके सामने एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल आपने पंद्रह हज़ार रुपये etf में इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया Nifty BeES में, और पंद्रह हज़ार के इन्वेस्टमेंट करने हर अपने हर महीने डिसिप्लिन तरीके से इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया है। आप जो भी होता है एक तारीख को आप पैसा पंद्रह हज़ार रुपये लगा देते हो।
बारह परसेंट की रिटर्न जो कि Nifty फिफ्टी में एक लॉजिकल रिटर्न है, मिल जाएंगे आपको। तीस साल की उम्र है तो आपने सोचा तीस साल की उम्र के बाद मैं जब साठ साल का हूँ तो मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी बनेगी, उसको मैं कैलकुलेट करता हूँ। सो उसकी जो वैल्यू होगी वो होगी four crore sixty two lakh rupees. मेरी बात समझ में आ रही है आपको? आपका जो पंद्रह हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट है, आज से जब आप रिटायर होने वाले होंगे तो आपको साढ़े चार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा बना के देगा कॉर्पस के फॉर्म में। वहीं जब आप पैसा म्यूचुअल फंड में लगाते हैं दोस्तों, तो म्यूचुअल फंड मैनेजर आपसे एक्सपेंस रेशियो के नाम पे कुछ खर्चा लेता है। अब वो खर्चा वन परसेंट भी हो सकता है, वन पॉइंट फाइव परसेंट भी हो सकता है, या फिर ज़ीरो पॉइंट एट परसेंट भी हो सकता है। तो मैं मोटा मोटा एक परसेंट का एक्सपेंस रेशियो लेकर के चल रहा हूँ, मोटा मोटा ऑन एन एवरेज। तो ऑन एन एवरेज अगर आप एक परसेंट का लेकर के चलेंगे तो जहां पर आपका investment four crore sixty two lakh rupees हो रहा था, वहीं पर एक परसेंट का एक्सपेंस रेशियो देने के बाद, अब आपने एक परसेंट अगर एक्सपेंस रेशियो लगाया तो आप देख रहे हैं कि आपको कितना रिटर्न मिलेगा। तो एक परसेंट का एक्सपेंस रेशियो आपको अगर आप देखें तो four crore twenty eight lakh, मतलब मोटा मोटा अगर आप देखें तो तीस लाख रुपए से ज़्यादा आपने म्यूचुअल फंड के मैनेजर को दिया है फॉर इन्वेस्टिंग योर मनी। और भाई जब मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो मेरे को तो कोई ब्रोकरेज पड़ ही नहीं रहा है, ज़ीरो ब्रोकिंग चार्जेस हैं। ब्रोकिंग का पहले तो अकाउंट ओपनिंग फ्री है, उसके बाद एएमसी भी फ्री है, उसके बाद आपका इन्वेस्टमेंट भी फ्री है। तो दोस्तों मुझे तो यहाँ पर कोई चार्जेस नहीं पड़ रहा है अगर मैं इन्वेस्टर हूँ तो। हाँ, मैं मुझे मुझे सेल करना ही नहीं है, मुझे सिर्फ Nifty BeES को सिर्फ बाय करना है, बाय करना है, बाय करना है, मुझे सेल करना ही नहीं है। हाँ, सेल करना होगा तो मैं वो भी कर सकता हूँ, आज चाहूँ तो कल भी सेल कर सकता हूँ, मैं उसमें ट्रेड भी कर सकता हूँ। ये सारी की सारी फ्लेक्सिबिलिटी मुझे etf ऑफर करता है। इसलिए दोस्तों मैं आपको अपना पर्सनल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, I am just telling you my personal example कि मैं क्या करता हूँ ताकि आप इससे सीख सकें। अगेन आपकी स्ट्रैटेजी डिफर कर सकती है। सो जो चौथी प्रॉब्लम हो गई वो हो गई एक्सपेंस रेशो की। इसके अलावा एक और भी प्रॉब्लम है दोस्तों जो कि समझना बहुत ज़रूरी है, और वो है L T C G, long term capital gain tax. काफ़ी सारे लोग दोस्तों अभी आजकल आजकल पॉडकास्ट चल रहे हैं, रील चल रही हैं जिसमें कि लोग बता रहे हैं कि आप पंद्रह हज़ार रुपये लगाओ और इन्वेस्टमेंट करो और उसके बाद जब आप रिटायर होंगे तो आपको इतने करोड़ रुपए मिलेंगे। एक्चुअली में ये एक स्कैम है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ कि जो लोग मार्केट में नए हैं उनको शायद ये ज्ञान नहीं होगा, 2018 से पहले अगर आप Stock Market में इन्वेस्टमेंट करते थे, इक्विटीज़ में इन्वेस्टमेंट करते थे, तो फिर आपको कोई भी टैक्स नहीं पड़ता था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। जितना भी पैसा आपने बना लिया वो सारा आपका है, क्योंकि मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आप रिस्क ले रहे हैं, पैसा आपका है। लेकिन बजट 2018 से इक्विटीज़ में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को लगाया गया। एक लाख रुपए छोड़ करके आपके ऊपर जितना भी आपका पैसा बनेगा मार्केट पे उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अभी इस लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को जो जो दस परसेंट टैक्स था लगाया गया था 2018 में, इसको बढ़ा करके साढ़े बारह परसेंट कर दिया गया है। और जो एक लाख की के पास एक लाख की वैल्यू थी उसको one point two five lakh rupees कर दिया गया। कहने का मतलब क्या है कि जितना भी फॉर एग्जांपल आपने कोई भी पैसा लगाया, से सपोज एक करोड़ रुपये एक करोड़ रुपये लगाया और एक करोड़ रुपये आज से आप तीस साल बाद बन गया जा करके से टेन करोड़ रुपीस, तो जो भी नौ करोड़ रुपए हैं, नाइन करोड़ रुपीस, नाइन करोड़ में आप सीधे वन पॉइंट टू फाइव लाख को हटा दीजिए, बाकी जितना भी आपका कैपिटल गेन बना है उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा और वो टैक्स होगा साढ़े बारह परसेंट। दोस्तों 2018 से 2024 मतलब छः साल के अंदर जो ज़ीरो था वो साढ़े बारह पहुंच चुका है। इसकी क्या गारंटी है कि 2024 से 2024 से लेकर के 2050 तक, मतलब ये जो एल टी सी जी है जो साढ़े बारह परसेंट अभी चल रहा है, ये तीस परसेंट नहीं हो जाएगा, इसकी क्या गारंटी है? तो दोस्तों ये समझना कि म्यूचुअल फंड में लगा लगा करके पैसे मैं एक बहुत बड़ा कॉर्पस जनरेट करूंगा और रिटायरमेंट में पैसे को एंजॉय करूंगा। सो दोस्तों मेरे हिसाब से ये एक बहुत बड़ी विशफुल थिंकिंग है। मेरा ऐसा मानना है दोस्तों कि पैसे जब आपके बने उनको आप टाइम टू टाइम प्रॉफिट को बुक करते रहें और प्रॉफिट, ऐसा मेरा मानना है, <laughs> मतलब ऐसा मैं करता हूँ। और जब आपको पैसे की ज़रूरत है उसको सही समय पर सही जगह पर इन्वेस्टमेंट करते चलें, अपनी लाइफ को भी जीते रहें, क्योंकि पैसे को जोड़ करके बुढ़ापे में जब आप सत्तर साल के हो जाएंगे, दांत भी नहीं हैं, आंतें भी कमज़ोर हो गई हैं, हाथ पैर भी कमज़ोर हो गए हैं, पैसे का क्या करेंगे। तो दोस्तों मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप मार्केट में थोड़ा सा रुचि रखते हैं, मार्केट में थोड़ी सी जानकारी रखते हैं, मार्केट को थोड़ा सा ट्रैक करते हैं, तो फिर दोस्तों आप, आप एक एक्टिव ट्रेडर हैं। You are an active investor, you are not a passive investor. Passive investor mutual fund तो दोस्तों उनके लिए जिनको कि बिल्कुल ही पैसिव, उनको दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है। अगर आप थोड़ा सा भी ट्रैक कर सकते हैं तो मेरे हिसाब से ETF can be a better option. Again it is your choice. अगर आप करना चाहते हैं दोस्तों तो म्यूचुअल फंड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो etf कर सकते हैं। Free of cost you know demat account का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ओपन कर सकते हैं, आज ही से शुरू कर सकते हैं और उसको ओपन करने के बाद आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमारे प्राइवेट ग्रुप में जुड़ सकते हैं। Then that too for lifetime and that too absolutely free of cost. That's all from my side friends. Do share with your friend. This is a very very important video. Bye bye for now.